हर हर महादेव। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों, साल 2024 में सावन का महीना कब है, इसमें कितने सोमवार पड़ेंगे, सावन की समाप्ति कब होगी, सावन में व्रत का पालन कैसे करें, व्रत में कौन सी चीज नहीं खानी चाहिए, जान ले सब कुछ आज के इस वीडियो में। दोस्तों, सावन का महीना शिव भक्तों के लिए प्यार की सौगात लेकर आता है। यही वह महीना है जिसे हम प्यार का महीना कहते हैं। शिव भक्त बड़े जोर शोर से सावन के महीने का बड़ी ही बेसब्री से इंतजार करते हैं। सावन में भगवान शिवा धरती पर आकर अपने हर भक्त के घर में वास करते हैं। सच्ची भक्ति करने पर धन धान्य से घर घर देते हैं। सावन का हर एक दिन बहुत ही शुभ माना जाता है। हर दिन पवित्र होता है। हर दिन भगवान शिवा की पूजा की जाती है, लेकिन सोमवार के व्रत की बात ही कुछ और होती है। सावन के बारे में हर बात बताने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर करेगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर दिया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर दबाएगा। चलिए पहले जानते हैं सावन के इस पवित्र महीने में कितने सोमवार पड़ेंगे और आपको कितने व्रत रखने हैं। दोस्तों, इस साल सावन का महीना 22 जुलाई 2024 सोमवार से शुरू हो रहा है। इसका समापन 19 अगस्त 2024 सोमवार को होगा। साल 2024 में सावन की शुरुआत और समाप्ति दोनों ही सोमवार से हो रही है, जिससे इसका महत्व दोगुना हो गया है। इस बार सावन 2024 में 5 सोमवार और 4 मंगला गौरी व्रत आएंगे। दोस्तों, पहला सावन सोमवार का व्रत 22 जुलाई को रखा जाएगा। दूसरे सोमवार का व्रत 29 जुलाई को रखा जाएगा। तीसरे सावन सोमवार का व्रत 5 अगस्त को रखा जाएगा। चौथा सावन सोमवार का व्रत 12 अगस्त को रखा जाएगा और पांचवा सोमवार का व्रत 19 अगस्त 2024 को रखा जाएगा। दोस्तों, भगवान भोलेनाथ आपके घर में स्थायी रूप से वास करने वाले हैं, तो ऐसे में दिल खोलकर भगवान शिव की उपासना और भक्ति में लग जाए। दोस्तों, यह शुभ संयोग 19 सालों के बाद बना है। सावन का पहला सोमवार 22 जुलाई को पड़ेगा। इस दिन आप व्रत अवश्य रखें। भगवान भोलेनाथ आपकी सभी मनोकामनाएं अवश्य पूर्ण करेंगे। सावन की समाप्ति होगी 19 अगस्त को होगी। ऐसे में अब जान लेते हैं सावन के इस पवित्र महीने में कौन सी गलती नहीं करनी चाहिए जिससे कि शिवाजी नाराज ना हो, और सावन व्रत में यह फालतू कभी मत खाना नहीं तो भगवान भोलेनाथ आपसे क्रोधित हो सकते हैं, आपका व्रत टूट सकता है। आइए जानते हैं कुछ ऐसे सावधानियां जिन्हें भूल कर भी नहीं करनी चाहिए। नंबर एक, शास्त्रों में बताया गया है कि व्रतधारी को उधार मांगकर फल आदि नहीं खाना चाहिए। इससे पाप लगता है और व्रत अधूरा रह जाता है। सोमवार का व्रत हो या कोई और व्रत, व्रत में पड़ोसियों से मांगकर फल वगैरह खाना नहीं चाहिए। व्रत में उधार मांगकर खाने से व्यक्ति का व्रत झूठा हो जाता है।
ईश्वर की शरण में आने पर व्यक्ति को झूठ नहीं बोलना चाहिए, कर्ज नहीं लेना चाहिए, चुगली आदि नहीं करनी चाहिए, उधर मांग कर भी खाना नहीं चाहिए। अगर व्रत के दौरान आपको कोई अपनी मर्जी से खाने के लिए कुछ देता है तो उसे आप खा सकते हैं, लेकिन व्रत में कम से कम उधार मांगकर फल आदि खाना नहीं चाहिए। इससे पाप लगता है और व्यक्ति की पवित्रता भंग हो जाती है। नंबर दो, सोमवार का व्रत हो या सावन का व्रत, आपको नाशपाती नहीं खाना चाहिए। दरअसल इस फल का नाम नाशपाती यानी नाश करने वाला होता है, इसीलिए इस फल को व्रत में नहीं खाना चाहिए। व्रत आदि को छोड़कर किसी और दिन आप इसे खा सकते हैं, लेकिन जिस दिन आपका व्रत हो उस दिन नाशपाती का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए और भगवान को भी नाशपाती नहीं चढ़ाना चाहिए। नंबर तीन, कभी कुत्तू या सिंघाड़े का आटा खाने से भी आपका व्रत टूट सकता है। दोस्तों, लंबे समय से रखा हुआ आटा आपका व्रत भंग कर सकता है। दरअसल पुराने आटे में घुन कीड़े पड़ जाते हैं जो ठीक तरह से दिखाई भी नहीं देते। ऐसा आटा खाने पर दरअसल आप मांस का सेवन करते हैं और व्रत में कीड़े खाना घोर पाप के बराबर माना गया है। आपका व्रत इससे भंग हो जाता है। व्रत में ताजा आटा खाना चाहिए। लंबे समय से रखे हुए आटे में कीड़े पड़ जाते हैं तो ऐसा कभी ना करें। व्रत हमेशा शुद्धता में ही रखना चाहिए। सावन का महीना बड़ा ही पवित्र महीना माना गया है, इसलिए यह पांच चीजें भगवान शंकर के पास कभी न रखें। जानते हैं उनके बारे में। नंबर एक, जहां शिवलिंग रखा हो या महादेव की कोई भी प्रतिमा हो, वहां पर भूलकर भी जूते चप्पल लेकर जाना नहीं चाहिए। जरा सोचिए, जब आपके कमरे में कोई चप्पल लेकर प्रवेश करता है तो आपको कितना क्रोध आता है। तो इसी कारण महादेव भी आपसे नाराज हो जाते हैं और आपको मिलने वाला फल नष्ट हो जाता है। ऐसे में हमेशा मंदिर में नंगे पांव ही प्रवेश करें, क्योंकि चमड़े की चप्पल हमेशा अशुद्ध रहती है। इससे देव शक्ति नाराज होती है। नंबर दो, अक्सर महिलाओं को मासिक धर्म आ जाता है और वह बिना किसी को बताए पूजा पाठ कर लेती है, जो कि शास्त्रों में वर्जित माना गया है। इस समय महिलाओं को जानकर भी अनजान नहीं बनना चाहिए। अगर आपको मासिक पीड़ा है तो घर के मंदिर में या बाहर के मंदिर में प्रवेश नहीं करना चाहिए। इससे देव शक्तियां नाराज होकर आपसे क्रोधित हो सकती हैं। ऐसे समय में शिवलिंग को छूना घोर पाप के बराबर माना गया है। जरा सोचिए, ऐसी अवस्था में जब खुद महिला को बुरा लगता है तो ईश्वर को कितना बुरा लगेगा। इसलिए महिलाओं को ऐसी अवस्था में मंदिर या यात्रा में जाना, घर में पूजा पाठ करना, भगवान की प्रतिमा को छूना या तुलसी में पानी भी नहीं डालना चाहिए। तुलसी का पौधा भी इससे सूख जाता है। जब देवी शक्तियां नाराज होती है तो लाजमी है कि घर में कंगाली और गरीबी आने लगती है, लड़ाई झगड़े होने लगते हैं, तो ऐसा कभी मत करना।
नंबर तीन, शास्त्रों में बताया गया है कि जहां होता है शिवलिंग वहां पर सभी देवी शक्तियां सक्रिय रहती है। जिसके घर में शिवलिंग होता है वह व्यक्ति महादेव की कृपा सदैव पा लेता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार शिवलिंग से हर वक्त ऊर्जा का संचार होता रहता है, इसलिए शिवलिंग पर जल धारा हमेशा होनी चाहिए जो ऊर्जा को शांत रखती है। कुछ लोग अपने घर में शिवलिंग तो रख लेते हैं, लेकिन वह कभी हफ्ते में एक बार जल चढ़ाते हैं, जो कि बिल्कुल भी अच्छा नहीं माना जाता है। अगर आप जल नहीं चढ़ा सकते तो आप अपने घर में शिवलिंग कभी स्थापित ना करें, ऐसा गरुड़ पुराण में बताया गया है। इससे उल्टा घर में विनाश होता है। नंबर चार, शास्त्रों में बताया गया है कि तुलसी और महादेव का बैर माना गया है। इसी कारण तुलसी में शिवलिंग और गणेश की प्रतिमा को नहीं रखा जाता। कई लोग जाने अनजाने में शिवलिंग को तुलसी में रख देते हैं और घर में परेशानी आना शुरू हो जाती है। इससे महाशक्तियां क्रोधित हो जाती है, तो शिवलिंग पर तुलसी पत्र भी नहीं चढ़ाना चाहिए। तुलसी में और शिवलिंग में कुछ दूरी होनी चाहिए। नंबर पांच, घर का मंदिर हो या बाहर का मंदिर, किसी भी मंदिर में ऐसे व्यक्ति को प्रवेश नहीं करना चाहिए जिसने स्त्री प्रसंग अर्थात संभोग किया हो या उसने मांस खाया हो। अगर आप शारीरिक रूप से गंदे हैं तो मंदिर के आसपास भी नहीं जाना चाहिए। घर के बने मंदिर पर कोई कपड़ा आदि ढाल देना चाहिए। जरा आप ही सोचिए कि आप मांस खाकर या स्त्री के साथ शारीरिक संबंध बनाकर भगवान के पास जाएंगे और क्या वह आपसे प्रसन्न होंगे? बिल्कुल भी नहीं। वह आपसे क्रोधित हो सकते हैं, आपसे नाराज हो जाएंगे। शास्त्रों में इसे घोर पाप माना गया है। इससे व्यक्ति नरक में जाता है। ऐसा दुष्ट स्वभाव मनुष्य के बर्बादी का कारण माना गया है, तो ऐसा बिल्कुल ना करें। ईश्वर के सामने हमेशा नहा धोकर मन पवित्र लेकर ही जाना चाहिए। इससे सभी शक्तियां आपसे प्रसन्न रहती हैं। दोस्तों, सावन के महीने में महादेव को ऐसे बेलपत्र कभी मत चढ़ाना, इसे बहुत ही अशुभ माना जाता है। दोस्तों, पौराणिक मान्यताओं के अनुसार बेलपत्र चढ़ाने से शिव जी का मस्तक शीतल रहता है। बेलपत्र से भगवान शिव की पूजा करने से दरिद्रता दूर होती है, व्यक्ति सौभाग्यशाली बनता है। इससे हनुमान जी भी प्रसन्न हो जाते हैं, क्योंकि वे शिव के ही अवतार हैं और इस बात को शायद ही कोई जानता हो। दोस्तों, अब आप यह जान लें कि बेलपत्र का उपयोग और इसके लाभ कैसे मिलते हैं। नंबर एक, तीनों लोकों में जितने तीर्थ स्थल प्रसिद्ध हैं, वे सभी तीर्थ स्थल बेलपत्र की मूल भाग में स्थित माने जाते हैं। इस बात को शायद ही कोई जानता हो। नंबर दो, अगर बेल का वृक्ष घर के बीचों बीच या पूर्व दिशा में लगा हो तो घर में धन धान्य की कभी कमी नहीं रहती और परिजन खुशहाल रहते हैं।
नंबर तीन, जो व्यक्ति बेल के वृक्ष के मूल भाग की गंध पुष्प आदि से पूजा अर्चना करता है, उसे मृत्यु के पश्चात शिवलोक की प्राप्ति होती है। अब जानते हैं बेलपत्र से जुड़ी और कुछ खास बातें। दोस्तों, चतुर्थी, अष्टमी, नवमी, चतुर्दशी और अमावस्या, इन तिथियों के साथ ही संक्रांति के समय और सोमवार को बेलपत्र नहीं तोड़ना चाहिए। पूजा से एक दिन पहले ही बेलपत्र तोड़कर रख ले। दोस्तों, बेलपत्र कभी अशुद्ध नहीं होता। अगर आपको पूजा के लिए नया बेलपत्र नहीं मिल रहा है तो आप किसी दूसरे के चढ़ाए हुए बेलपत्र को स्वच्छ जल से धोकर भगवान शिव को अर्पित कर सकते हैं। बेलपत्र में कम से कम तीन पत्तियां होनी चाहिए। कटी फटी पत्तियों का बेलपत्र भगवान शिव को गलती से भी अर्पित मत करना। कटी फटी पत्तियों को अर्पित करने से शिव का अपमान माना जाता है और इसलिए बेलपत्र की पत्तियां एकदम साफ होनी चाहिए। दोस्तों, सावन के इस पवित्र महीने में जिस व्यक्ति को पांच संकेत मिल जाए तो इससे यह पता चलता है कि महादेव आपकी भक्ति से बहुत प्रसन्न है और आपको धनी होने से कोई भी नहीं रोक सकता। चलिए जानते हैं। नंबर एक, बैल का दरवाजे पर आना। दोस्तों, नंदी भगवान भोलेनाथ के वाहन है। नंदी को भगवान शिव का द्वारपाल भी कहा गया है। नंदी महाराज को बुद्धि और ज्ञान का प्रतीक माना गया है। शिव के मंदिर के बाहर हमेशा नंदी महाराज विराजित रहते हैं। लेकिन अगर सावन के इस पवित्र महीने में अचानक से नंदी महाराज आपके दरवाजे पर आ जाएं और घर की चौखट को सिंह मारने लगे, तब आपको समझ लेना चाहिए कि भगवान शिव आपके घर में आने वाले हैं। ये उनके आने का एक संकेत है। भगवान शिव आपकी भक्ति से बहुत प्रसन्न है और आपके घर में खुशियां आने वाली है। आपको धनी होने से कोई नहीं रोक सकता। लेकिन याद रहे, नंदी महाराज को तिलक लगाकर मीठा भोग जरूर खिलाएंगे। नंबर दो, सावन के पवित्र महीने में अचानक से आपके सपनों में अगर शिवलिंग दिखाई दे जाए, अर्थात भगवान शिव दिखाई दे, तो इससे आपको समझना चाहिए कि अब आपके जीवन से परेशानियों का अंत जल्दी हो जाएगा। भगवान शिव आपकी सच्ची आराधना भक्ति से बहुत खुश हैं और वह आपके घर में आने वाले हैं। ऐसे में याद रहे, शिव की भक्ति में कोई भी कमी ना आने दे। घर को गंदा ना रखें, क्योंकि आपके घर में भगवान शिव पधारने वाले हैं। नंबर तीन, शास्त्रों के अनुसार माना गया है कि नीलकंठ पक्षी भगवान शिव का प्रतीक है। अगर आपके घर में सावन के महीने में नीलकंठ छत पर आकर बैठ जाए तो उसे भूल कर भी मत भगाना, क्योंकि यह भगवान शिव का प्रतीक माना गया है। ऐसे में आपको खुश हो जाना चाहिए, क्योंकि भगवान शिव आपकी भक्ति से बहुत खुश हैं। शास्त्रों में बताया गया है कि नीलकंठ अगर मनुष्य के घर पर आकर बैठ जाए तो यह घर में साक्षात महादेव शिव के आने का संकेत है। अब आपके बुरे दिन जाने वाले हैं। कहते हैं भगवान श्री राम ने इस पक्षी के दर्शन करने के बाद ही रावण पर विजय प्राप्त की थी। नंबर चार, सावन के पवित्र महीने में घर में काला सांप निकल आए तो इसे बहुत ही शुभ कारक माना गया है। इसे बिल्कुल भी न मारे। यह भगवान शिव के आने का संकेत है। जिनकी भक्ति से महादेव प्रसन्न होते हैं, उन्हें महादेव किसी खास अवसर पर अपने दर्शन देते हैं। सावन का महीना बहुत ही पवित्र महीना माना गया है। यही वह महीना है जिसमें भगवान शिव धरती पर आते हैं और उसी घर में अपना वास बना लेते हैं। जो सच्चा भक्त होता है, सपनों में किसी मंदिर में नाग नागिन का जोड़ा दिखना बहुत ही शुभ कारक माना गया है। ये घर में शिव के आने का संकेत है। अब आपके खुश होने का समय आया है। नंबर पांच, सावन के शुभ अवसर पर सोमवार के दिन डमरू की आवाज या घंटियों की आवाज सुनाई दे तो यह अत्यंत शुभकारी माना गया है। इसका अर्थ यह है कि भगवान भोलेनाथ आपसे प्रसन्न है और जल्दी आपके घर और जीवन में प्रवेश करने वाले हैं, जिससे आपका आर्थिक संकट दूर होकर जीवन में सुख समृद्धि आने वाली है। दोस्तों, वही सावन के महीने में यह पांच राशियां होने जा रही है मालामाल। आखिर कौन सी है वह पांच राशियां जिन पर पड़ेगी भगवान शिव की कृपा? तो आइए जान लेते हैं विस्तार से। सबसे पहली राशि है मिथुन राशि। दोस्तों, sawanmaas मिथुन राशि वालों के लिए बेहद शुभ फलदायी रहने वाला है। इस दौरान भगवान शिव की कृपा की वजह से अटके हुए कार्य जल्द पूरे होंगे और जीवन में सकारात्मक ऊर्जा का संचार बना रहेगा। इस अवधि में विदेश जाने का मौका मिल सकता है और कार्यस्थल पर सहकर्मियों का सहयोग प्राप्त होगा, जिससे अपने प्रोजेक्ट को समय पर पूरा कर सकेंगे। नौकरी पेशा जातक अगर रोजगार में बदलाव की योजना बना रहे हैं तो यह अवधि आपके लिए अनुकूल है। भगवान शिव के आशीर्वाद से तरक्की में आ रही सभी रुकावट दूर होंगी और नया मुकाम प्राप्त करेंगे। मिथुन राशि वाले परिजनों के साथ अच्छा समय व्यतीत करेंगे और उनकी जरूरतों का पूरा ध्यान रखेंगे। इस दौरान धन प्राप्ति के योग भी बन रहे हैं और धन बचत करने में भी सक्षम होंगे। दोस्तों, अगली जो दूसरी राशि है वह है सिंह राशि। दोस्तों, sawanmaas सिंह राशि वालों के लिए काफी लाभदायक रहेगा। इस दौरान शिव कृपा से सभी कार्यों को समय रहते पूर्ण करेंगे और बच्चों की उन्नति के लिए अच्छे फैसला लेने में सक्षम होंगे। छात्रों को पढ़ाई लिखाई में अच्छे अवसर प्राप्त होंगे और अगर किसी सरकारी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो शुभ परिणाम की प्राप्ति हो सकती है। भगवान महादेव की वजह से सिंह राशि वालों के लिए उत्तम धन लाभ के योग बन रहे हैं और संपत्ति से भी लाभ मिल सकता है। व्यापारी इस अवधि में नई योजनाओं को लागू करेंगे, जिससे अच्छा धन लाभ होगा।
भाग्य का साथ मिलने से अटके हुए सरकारी कार्य भी पूरे होंगे और किसी संपत्ति व वाहन खरीदने की इच्छा भी पूरी होगी। अगली तीसरी राशि है तुला राशि। दोस्तों, ये महीना बेहद फायदेमंद रहने वाला है। इस दौरान भगवान शिव की कृपा से जो अधूरी इच्छाएं थीं वह धीरे धीरे पूरी होने लगेगी और कार्य बनते नजर आएंगे। वहीं नौकरी पेशा जातकों को तरक्की के कई अवसर मिलेंगे और अधिकारियों की मदद से कार्य क्षेत्र में पद व प्रभाव में बढ़ोतरी होगी। इस दौरान मन में धार्मिक विचार आएंगे और सावन में पूजा पाठ जैसे कार्यों में मन लगेगा। कारोबार में अच्छी उन्नति होगी और धन लाभ के विशेष संयुक्त बनेंगे। तुला राशि वालों को ससुराल पक्ष का पूरा सहयोग मिलेगा और मन में अच्छे विचार रखेंगे और महादेव से सभी का भला करने की कामना करेंगे। sawanmaas में तुला राशि वालों के मित्र मदद के लिए तैयार रहेंगे, जिसकी वजह से आपके कई कार्य पूरे होंगे। तुला राशि वालों के बच्चे भी उन्नति करेंगे, जिससे मन प्रसन्न रहेगा और परिवार में सुख समृद्धि बनी रहेगी। अगली राशि है धनु राशि। दोस्तों, sawanmaas में धनु राशि वाले भगवान शिव की कृपा से जीवन में सकारात्मक की वृद्धि का अनुभव करेंगे। इस दौरान धन लाभ के नए स्रोत मिलेंगे और पैतृक संपत्ति से भी फायदे के योग बन रहे हैं। महादेव के आशीर्वाद से परिवार में सुख शांति का माहौल रहेगा और पारिवारिक सदस्यों में आपसी प्रेम बना रहेगा। sawanmaas में भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा करने से वैवाहिक जीवन में जो परेशानियां चल रही थीं वह दूर हो जाएगी और रिश्ता मजबूत होगा। इस राशि के नौकरी पेशा जातकों को अधिकारियों का सहयोग मिलेगा, जिससे वेतन वृद्धि के लिए किया जा रहे प्रयास सफल होंगे। सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे जातकों को अच्छे परिणाम मिलेंगे और मेहनत का अच्छा फल मिलेगा। इस अवधि में कुछ नए लोगों से मुलाकात हो सकती है, जिनकी मदद से कारोबार को आगे बढ़ाने में सफल रहेंगे और जीवन में नए उद्देश्यों की तरफ जाएंगे। दोस्तों, आखिरी राशि है मीन राशि। दोस्तों, sawanmaas मीन राशि वालों के लिए महादेव की कृपा से अनुकूल साबित होगा। भगवान शिव के आशीर्वाद से विदेश यात्रा पर जाने का मौका मिलेगा और आपकी आकांक्षाएं भी पूरी होगी। इस दौरान करियर में तरक्की के अच्छे अवसर मिलेंगे और समग्र सफलता और समृद्धि का अनुभव होगा। sawanmaas में मीन राशि वाले अपने सभी लक्ष्यों को प्राप्त करने में सफल होंगे और मेहनत का पूरा फल भी मिलेगा। इस दौरान भाग्य का सहयोग मिलने, कम समय में धन लाभ अर्जित करने में सक्षम होंगे और व्यापार में प्रतिद्वंदियों को अच्छी टक्कर देंगे। वैवाहिक जीवन में अच्छा तालमेल रहेगा और परिवार की जरूरतों को पूरा करने के लिए हमेशा आगे रहेंगे।
भगवान शिवा की कृपा से आपके सच सपना हो सकते हैं और वाहन या जमीन खरीदने का विचार कर रहे थे तो वह भी पूरा हो जाएगा। दोस्तों, महादेव की कृपा पाने के लिए एक बार भगवान शिव का जयकारा जरूर लगाए। हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय। भगवान शिव के लिए एक लाइक तो बनता है। उम्मीद करते हैं आपको जानकारी पसंद आई होगी। ऐसे ही धार्मिक जानकारी दिलाने वाले वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को प्रेस करें। धन्यवाद।